टमाटर का अचार बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक किलो टमाटर लिए हैं, जिसे अच्छे से धो लिया है और इसे पोंछ लिया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने अचार बनाने के लिए बिल्कुल लाल टमाटर का इस्तेमाल किया है। इससे अचार का टेस्ट अच्छा आएगा, साथ ही साथ कलर भी बहुत अच्छा आएगा। तो सबसे पहले हम टमाटर को पीसेस में कट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने मीडियम साइज़ के टमाटर का इस्तेमाल किया है, तो दो इसके हम चार भाग कर लेंगे। अगर आप छोटे साइज़ के टमाटर इस्तेमाल करेंगे तो आप इसके सिर्फ दो ही भाग कीजिएगा, यानी दो पार्ट कीजिएगा। तो बस बीच से इस तरीके से कट करेंगे और इसके दो पार्ट कर लेंगे, कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं। तो इसी तरीके से मैं सारे टमाटर को कट करके रख लूँगी। तो यहाँ पे मैंने सारे टमाटर कट कर लिए हैं। तो अब हम इसे इसमें और कुछ इंग्रेडिएंट डाल देते हैं। तो सबसे पहले इसे हम बड़े से बर्तन में पलट लेंगे और अब इसमें हम डाल देंगे नमक। तो यहाँ पे मैंने ये छोटी वाली चम्मच है, यानी टीस्पून है, तो तीन थ्री teaspoon नमक डाला है। एक किलो टमाटर में थ्री teaspoon यानी तीन चम्मच नमक डालेंगे। साथ ही साथ हल्दी लिया है, तो यहाँ पे मैंने डेढ़ चम्मच हल्दी डाला है और दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये वाला प्रोसेस अचार में करना ज़रूरी है इसमें, ताकि जो भी पानी होगा वो हट जाएगा, क्योंकि अगर अचार में पानी रहा तो फिर अचार ख़राब जल्दी हो जाता है। तो बस इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसका पानी हटाएंगे। तो उसके लिए इस तरीके का आप कोई भी छन्नी ले सकते हैं, चाहे तो बांस की या फिर इस तरीके की आटा छानने वाली। तो मैंने इस तरीके की छन्नी का इस्तेमाल किया है। तो अब इसमें सारे टमाटर को हम पलट देंगे। इससे होगा क्या, जो भी हमारे टमाटर में पानी होगा वो सारा नीचे आ जाएगा। ये देखिए कुछ इस तरीके से। तो अब हम इसे जिस बर्तन में हमने टमाटर को मिक्स किया था उसी बर्तन में हम इस तरीके से इसे रख देंगे, ताकि सारा पानी जो है वो बर्तन के अंदर चला जाए। और अब इसे कवर कर देंगे। तो इस तरीके की प्लेट से मैं इसे ढक दूंगी और इसे पाँच घंटे के लिए इसी तरीके से हम छोड़ देंगे, ताकि इसका जितना भी पानी होगा वो निकल जाएगा। मिलते हैं पाँच घंटे बाद। तो पाँच घंटे हो गए हैं और आप देख सकते हैं टमाटर में से पानी भी सारा निकल गया है। ये देखिए इतना सारा पानी था टमाटर में।
तो अब हम टमाटरों को सुखाएँगे ताकि इसमें और भी जो पानी होगा वो भी बहुत अच्छे से सूख जाएगा। टमाटर में बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए, नहीं तो वो जल्दी ख़राब हो जाएगा। तो इस तरीके से आप प्लेट में या फिर पेपर में या फिर कपड़े में फैला लें और इसे ओवरनाइट पंखे के नीचे, पंखे की हवा में इसे सूखने दें। आप चाहें तो इसे धूप में भी डाल सकते हैं। बस याद रखें कि टमाटर को हमें कड़ा नहीं करना है, कहने का मतलब पापड़ की तरह हमें नहीं सुखाना है, सिर्फ इसका पानी सूख जाए इतना ही हमें इसे सुखाना है। तो सबसे अच्छा रहेगा आप पंखे के नीचे रख दीजिए। तो अब बना लेते हैं अचार। तो गैस पे मैंने कढ़ाई चढ़ाई है, इसमें हम डाल देंगे एक कटोरी सरसों का तेल। अचार हम सरसों के तेल से बनाएंगे, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पे अगर आप ग्राम्स में देखेंगे तो ये मैंने 100 ग्राम के करीब तेल लिया है। तेल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा इसमें सबसे पहले डालेंगे हाफ टी स्पून यानी हाफ चम्मच सौंफ, एक चम्मच राई दाने यानी mustard seeds, और यहाँ पे मैंने 10 से 12 लहसुन की कलियाँ ली है, इसे भी हम इसमें डाल देंगे। साथ ही साथ इसमें डाल देंगे करी पत्ते, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। सबको मीडियम फ्लेम में 30 से 40 सेकंड के लिए भून लेंगे। याद रखें इसे जलाएं ना और गैस का फ्लेम ज़्यादा तेज नहीं होना चाहिए, मीडियम हीट में हमें इसे बनाना है। और अब जैसे ही 30 से 40 सेकंड में ये सब अच्छे से भुन जाएंगे तो इसमें हम डाल देंगे टमाटर। अभी आपको लग रहा होगा कि इसमें तेल ज़्यादा है, लेकिन तेल बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं है। धीरे-धीरे जब ये पकेगा तो तेल कम होता जाएगा। और बस अब इस तरीके से इसे पलटा के सेक लें, यानी अच्छे से इसे पका लें और गैस का फ्लेम लो करेंगे, यानी लो फ्लेम में हमें इसे पकाना है। और ये अचार जो है आप इसे एक साल तक स्टोर करके रख सकते हैं। बस याद रखें इसमें बिल्कुल भी पानी ना हो। तो बस इस तरीके से पलट पलट कर हमें मीडियम फ्लेम में टमाटरों को पका लेना है। और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। आप इसे राइस के साथ, पराठे के साथ, पूड़ी रोटी जिसके साथ भी खाना चाहे आप इसे खा सकते हैं। तो अब इसमें हम डाल देंगे, जब टमाटर आधे पक जाएं तो इसमें आप डाल दीजिए नमक। तो यहाँ पे मैंने 2 चम्मच नमक डाला है, हाफ चम्मच धनिया पाउडर है, हाफ चम्मच हल्दी पाउडर है और 2 चम्मच यहाँ पे मैंने लाल मिर्च पाउडर डाला है। आप चाहें तो खड़ी लाल मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी साबुत लाल मिर्च का। सारे मसालों को अच्छे से टमाटर में मिक्स कर देंगे। तो टमाटर में जो मसाले हैं, जब टमाटर आधे पक जाएंगे, यानी 50% जब टमाटर पक जाएंगे उसके बाद ही हम इसमें डालेंगे। तो आप देख सकते हैं टमाटर जो है काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट होते जा रहे हैं। और ये देखिए अचार जो है लगभग बन ही गया है और मुझे इसे पकाते हुए 20 मिनट हो गए हैं।
तो बस लो फ्लेम में इसे इस तरीके से पकाते रहें। तो एक किलो टमाटर में मैंने सौ ग्राम तेल का इस्तेमाल तो यहाँ पे टमाटर जो है पक गए हैं। तो अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और अचार को ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद अचार कुछ इस तरीके का दिखेगा। तो हम इसे एक कांच की बरनी में स्टोर करके रख देंगे। लेकिन उससे पहले यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच विनेगर डाला है, यानी सिरका डाला है। इससे और भी ज़्यादा टाइम तक अचार जो है वो आपका ख़राब नहीं होगा। तो आप इसे साल भर स्टोर करके रख सकते हैं। आप चाहें तो विनेगर ना भी डालें, क्योंकि हमने इसका सारा पानी हटा दिया था और तेल में काफ़ी अच्छे से इसे तल लिया था तो ये ख़राब नहीं होगा। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल बटन ज़रूर दबाइएगा ताकि मैं नए वीडियोस डालूँ तो आप तक सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सके। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ एक नए वीडियो में। Till then bye bye.